हे गाइस वेलकम और welcome back to my YouTube channel. तो गाइस इस वीडियो में हम देखने वाले हैं ukpsc का एक प्रैक्टिस सेट जिसमें कि मैंने 100 क्वेश्चंस लिए हैं आपके लिए, जो कि उत्तराखंड के भूगोल से हैं। ठीक है, सिर्फ इसमें उत्तराखंड के भूगोल के क्वेश्चन हैं, तो आप देख लीजिए कि आपके 100 में से कितने क्वेश्चंस बन रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उत्तराखंड की जियोग्राफी से। तो फ्रेंड्स आई होप आपकी पुलिस कांस्टेबल, पटवारी, फॉरेस्ट गार्ड, लेखपाल, इन सभी परीक्षाओं की तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही होगी और इस वक्त आपको ज़रूरत है प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने की, क्योंकि आप जितने ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट सॉल्व करोगे आपको अपने स्टडी का, प्रिपरेशन का लेवल पता चलेगा और साथ ही आपका रिवीजन भी होता रहेगा, क्योंकि प्रैक्टिस सेट से अच्छा रिवीजन आपका नहीं हो पाएगा। ठीक है, क्योंकि आपका क्या होता है, प्रैक्टिस सेट में आपको एक क्वेश्चन का आंसर तो देना देना होता है, प्लस उससे और जितने क्वेश्चन बन सकते हैं वो भी आपके माइंड में क्लिक कर जाते हैं। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हिमालय पर्वतमाला का उदाहरण है, मतलब हिमालय पर्वतमाला जो है वो किसका उदाहरण है? तो यहाँ पे जो ऑप्शन सी है वलित पर्वतमाला का, तो ये होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, उत्तराखंड राज्य किस प्राकृतिक संपदा हेतु संपन्न माना जाता है? अब आप यहाँ पे कंफ्यूज हो रहे होंगे कि किस प्राकृतिक संपदा से हमारा उत्तराखंड राज्य संपन्न है, तो सभी को पता ही होगा वन संपदा से, यानी कि जंगल काफी पाए जाते हैं, तो ये हमारी प्राकृतिक संपदा है। अब देखिए थर्ड क्वेश्चन है, निम्न में से उत्तराखंड में सर्वाधिक ऊंचाई पर कौन सा पहाड़ी क्षेत्र है? अब बताना है हरिद्वार, ओखला, मसूरी या फिर नैनीताल। ठीक है, तो राइट आंसर होगा मसूरी। अब है निम्न में से कौन सा पर्वतीय दर्रा पिथौरागढ़ को तिब्बत से जोड़ता है? पिथौरागढ़ को तिब्बत से कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो ये जोड़ता है लिपुलेख दर्रा, काफी इंपॉर्टेंट दर्रा है। आपको सारे दर्रे पता होने चाहिए कि कौन कौन किस किस जिले से के बीच में है, कौन अन्य देश के बीच में है या फिर उत्तराखंड के किसी जिले से भारत के किसी राज्य में है। ठीक है, ये सारे दर्रों से क्वेश्चन बनते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका दर्रों का ही है। चमोली जनपद का कौन सा दर्रा चीन को जोड़ता है? तो फ्रेंड्स जो चमोली जनपद में माणा दर्रा है, माणा दर्रा आपका चीन से जुड़ता है। अब देखिए राज्य के किस जिले के दर्रों से तिब्बत नेपाल के बीच व्यापार होता है? तो तिब्बत और नेपाल के बीच व्यापार किससे होता है? पिथौरागढ़ से। तो राइट आंसर इसका है पिथौरागढ़। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड किस प्राचीनतम भूभाग का हिस्सा है? तो उत्तराखंड जो है वो गोंडवाना लैंड, सभी को पता ही होगा, इजी सा क्वेश्चन है। गोंडवाना लैंड का ये एक भूभाग है। अब हमें बताना है भौगोलिक दृष्टि से उत्तराखंड स्थित है। तो यहाँ पर हमको अक्षांश, देशांतर, इनके अंश बताने हैं कि कितने अक्षांश पर ये स्थित है। तो देखिए ऑप्शन जो डी है 28 डिग्री वाला तो ये वाला आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा, आप इसको देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड का सबसे छोटा जिला कौन सा है? फ्रेंड्स, आप अपने हंड्रेड में से मार्क्स भी काउंट करते रहिएगा, इससे आपको पता चलेगा कि आपका पढ़ाई का जो लेवल है वो कहाँ तक जा रहा है। ठीक है, हंड्रेड में से जितने भी आपके मार्क्स बनेंगे वो आप कमेंट में मुझे जरूर बताना कि आपके कितने मार्क्स बने। अब देखो, क्षेत्रफल की दृष्टि से जो सबसे छोटा जिला है वो है आपका चंपावत। ठीक है, चंपावत सबसे छोटा जिला है क्षेत्रफल की दृष्टि से और सबसे बड़ा है चमोली, जिसकी क्या है 8030 वर्ग किलोमीटर है। इसी तरह से आपसे जनसंख्या में भी पूछ सकते हैं, तो जनसंख्या में सबसे अधिक जनसंख्या हरिद्वार में और सबसे कम जनसंख्या जो है आपकी रुद्रप्रयाग में है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमालय पर्वत श्रेणी में निम्न में से कौन सी श्रेणी नवीन वलित पर्वतमाला है? यानी कि सबसे नई जो पर्वतमाला है वो कौन सी है? शिवालिक पर्वतमाला। अब देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन हमारे पास है, हमें पर्वतमाला को जिलों से मैच कराना है। तो सबसे पहले हमें दिया गया है नंदा देवी, तो नंदा देवी को हम मैच कराएँगे चमोली से, पंचाचूली को हम करवाएँगे पिथौरागढ़ से, नंदाकोट को हम बागेश्वर से, और बंदरपूंछ का नाम आपने गंगा तंत्र जब आप पढ़ते हो नदी तंत्र तो वहाँ पर सुना होगा, तो वो उत्तरकाशी से मैच हो जाएगा। तो इस तरह से जो आपका ऑप्शन बी होगा वो एकदम करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए next question number twelve, Uttarakhand राज्य को किस देश की सीमाएँ स्पर्श करती हैं? तो देखिए उत्तराखंड राज्य को कौन सा ऐसा देश है जिसकी सीमाएँ स्पर्श करती है? सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ, अगर आपको उत्तराखंड की भूगोल को अपना स्ट्रॉन्ग करना है तो आपको अपने स्टडी रूम में एक मैप लगाना होगा उत्तराखंड का, जिसमें कि सारे रिवर शो हो रही हों, सारी आपकी जो बॉर्डर हैं वो अच्छी तरह शो हो रहे हों कि वो किस देश से मैच आपके बॉर्डर हैं और आपके जो भारत के अन्य स्टेट हैं तो उनसे आप देख सकते हो अच्छी तरह। तो मैप के माध्यम से ही आप इन सब चीज़ों को याद कर सकते हो, क्योंकि आप अगर सिर्फ इन चीज़ों को रटोगे तो वो कभी आपको याद नहीं होगा। तो जियोग्राफी आपकी क्या होनी चाहिए, माइंड में होनी चाहिए, उसकी इमेजिनेशन होनी चाहिए। ठीक है, मैप को आपको पूरा अपने माइंड में सेट कर लेना है कि उत्तराखंड का मैप कहाँ से कैसे होता है। ठीक है, और आप बिना देखे भी उत्तराखंड का अगर मैप बनाने की कोशिश करोगे तीन चार बार तो आपको ज़्यादा अच्छा वो याद होगा। अब देखिए हमसे पूछा कि किस देश की सीमाएं लगती हैं, तो सबसे पहले चीन सब में दिया है, चीन तो हमारा पड़ोसी देश है ही, उत्तराखंड से स्पर्श करती है उसकी सीमा, और साथ ही इसकी नेपाल की भी स्पर्श करती है। ठीक है, अब है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, शिवालिक क्षेत्र का सबसे बड़ा नगर निम्नलिखित में से कौन सा है? तो शिवालिक क्षेत्र का जो सबसे बड़ा नगर है वो है हमारे उत्तराखंड की अस्थायी राजधानी देहरादून।
उत्तराखंड राज्य का लगभग कितने प्रतिशत भाग पर्वतीय है? तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा 86.07 परसेंट। अब है क्वेश्चन नंबर 15, राज्य में नाहन पर्वत श्रृंखलाएँ स्थित हैं। तो फ्रेंड्स हल्द्वानी के पास ये नाहन पर्वत श्रृंखलाएँ स्थित हैं, ठीक है। अब देखिए उत्तरकाशी को हिमाचल प्रदेश से जोड़ने वाला पर्वतीय दर्रा हमको बताना है, उत्तरकाशी को हिमाचल प्रदेश से। तो उत्तराखंड को हिमाचल प्रदेश से जो जोड़ता है दर्रा वो कहलाता है श्रृंगकंठ दर्रा। एक तरह से आप ये भी कह सकते हो कि जो श्रृंगकंठ दर्रा है वो सबसे उत्तरी दर्रा है उत्तराखंड का, ठीक है। अब देखिए भूगर्भिक संरचना का क्षेत्र कौन सा है? नैनीताल जनपद में कोटादून, पौड़ी में पाटलीदून, देहरादून जनपद की दून घाटी या फिर उपरोक्त सभी। तो फ्रेंड्स ये सभी जो क्षेत्र हैं वो भूगर्भिक संरचना का क्षेत्र है। क्वेश्चन नंबर 18 हमारे पास है, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड का सबसे बड़ा जनपद चमोली है, सभी को पता है। इस जनपद का क्षेत्रफल बताना है। अभी मैंने आपको बताया कि 8030 किलोमीटर स्क्वायर वर्ग किलोमीटर इसका राइट आंसर होगा option A. Question number 19 में हमसे पूछा है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड का दूसरा बड़ा जनपद पूछा है। देखो क्षेत्रफल की दृष्टि से पहला नहीं दूसरा पूछा है, तो पहला तो आपका चमोली हो गया और दूसरा कौन सा हो गया उत्तरकाशी, जिसका आपका क्षेत्रफल है 8016 kilometre square. Question number twenty हमारे पास है, उत्तराखंड को भौगोलिक दृष्टि से कितने प्रदेशों में विभाजित किया जा सकता है? तो इसे किया जा सकता है चार प्रदेशों में विभाजित। माणा दर्रा स्थित है, तो माणा दर्रा अभी आपको बताया मैंने उत्तराखंड के कहाँ स्थित है, चमोली में स्थित है। जिला भी आपको पता होना चाहिए चमोली में स्थित है, जो कि चमोली को चीन से जोड़ता है, ठीक है। अब है क्वेश्चन नंबर 22, उत्तराखंड निम्नलिखित में से किस जिले की सीमा तिब्बत को स्पर्श नहीं करती है? अब बताना है कौन सी सीमा जो है तिब्बत को स्पर्श नहीं करती है। तो अब देखिए यहाँ पे उत्तरकाशी की करती है, चमोली की भी करती है, पिथौरागढ़ की भी करती है, किंतु जो रुद्रप्रयाग है उसकी नहीं करती, वो तो अंदर है ना उत्तराखंड के, बाहर बॉर्डर पर नहीं है। अब देखिए उत्तराखंड में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है, तो सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है नरेंद्र नगर, ठीक है, नरेंद्र नगर याद रखना है आपको। अब है राज्य में स्थित हिमालय की सर्वाधिक ऊंची चोटी बतानी है, सभी को पता ही होगा नंदा देवी, जिसकी आपकी ऊंचाई है सात हजार आठ सौ सत्रह मीटर, ठीक है, सात हजार आठ सौ सत्रह मीटर। अब है क्वेश्चन नंबर 25, हिमालय बचाओ देश बचाओ, काफी इंपॉर्टेंट नारा है, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है इससे कि ये किस पर्यावरणविद ने दिया था, तो ये राइट आंसर होगा सुंदरलाल बहुगुणा जी ने, ठीक है। अब है question number twenty six, Nanda Devi जैवमंडलीय सुरक्षित क्षेत्र की स्थापना किस वर्ष की गई थी? क्योंकि नंदा देवी जो है वो आपका बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्र है जिसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1982 में। क्वेश्चन नंबर 27 है, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड का देश में स्थान है। तो फ्रेंड्स, उत्तराखंड का स्थान अगर राज्यों की बात करी जाए तो राज्यों के क्रम में तो सत्ताईसवां है, पर्वतीय राज्य के क्रम में ग्यारहवा है, लेकिन क्षेत्रफल की दृष्टि से अठारहवा है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, उत्तराखंड के किस ज़िले का सर्वाधिक भाग वनाच्छादित है? तो इनमें से हमको बताना है कि कौन सा जिला ऐसा है जहाँ अधिकाधिक वन है, तो वो है चमोली जिला। ठीक है, याद रखना चमोली जिला है। अब नेक्स्ट हमसे वन से पूछा गया है कि किस प्रकार के वन में प्रमुख रूप से बांज तथा बुरांस की प्रमुख प्रजातियाँ पाई जाती है। तो इस प्रकार के अल्पाइन वन जो होते हैं उसमें बांज और बुरांस की मुख्य प्रजातियाँ पाई जाती हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी हमारे पास है, शिवालिक पहाड़ियों की उत्पत्ति किस क्रम की अवधि में हुई है? तो शिवालिक पहाड़ियों की जो उत्पत्ति है वो इयोसीन क्रम में हुई है। इयोसीन क्रम की जो अवधि थी उसमें हुई है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन हमारे पास है, संरचनात्मक दृष्टि से नदियों के जल रिसाव का क्षेत्र कौन सा है? तो जल रिसाव का क्षेत्र पूछा गया है तो ये होगा हमारा तराई शिवालिक क्षेत्र। ठीक है, तराई शिवालिक क्षेत्र राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, उत्तराखंड में कितने प्रकार के नदी समूह पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं आपके दो प्रकार के नदी समूह। उत्तराखंड राज्य प्राकृतिक संपदा हेतु संपन्न माना जाता है। फिर से ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, जो कि वन संपदा इसका राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में भागीरथी और अलकनंदा नदियाँ किस स्थान से एक होकर गंगा नदी के रूप में प्रवाहित होती हैं? तो काफी इजी क्वेश्चन है, जिसका आंसर होगा देवप्रयाग। ठीक है, देवप्रयाग के बाद से ये गंगा का नाम ले लेते हैं। अब है question number thirty five, Alaknanda नदी किस स्थान से पिंडर नदी का जल ग्रहण करती है? तो फ्रेंड्स, अगर आपने वो वीडियो देखी होगी जिसमें कि मैंने पंच प्रयाग के बारे में बताया था कि आपको नदियों के संगम कैसे याद रखने हैं, पाँच संगम आपको याद रखने हैं पंच प्रयाग में, क्योंकि आपको पंच प्रयाग जो है तो उसमें से आपको यही क्वेश्चन बनता है कि बताइए कि कर्णप्रयाग में, कर्णप्रयाग जो है वो किस नदी के संगम पर है। ठीक है, तो यहाँ से भी बिल्कुल सेम वही क्वेश्चन बना है कि अलकनंदा और पिंडर नदी का जो जल ग्रहण होता है वो कहाँ पर होता है? तो वो होता है कर्णप्रयाग में, जिसकी ट्रिक मैंने आपको बताई थी कि नौ है, वैसे ही पिंडर में भी नौ है। बाकी अलकनंदा तो सभी में होता ही है, सारे पंचप्रयागों में। ठीक है, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, गंगा नदी उत्तराखंड के किस जिले में पहुंचकर मैदानी भाग में प्रवेश करती है? देखिए हरिद्वार जिले में, क्योंकि जब मैंने आपको पढ़ाया था गंगा नदी तंत्र तो उसमें मैंने आपको बताया था कि हरिद्वार जिला जो है लास्ट जिला है, उसके बाद से गंगा नदी कहाँ चली आती है? आपकी उत्तर प्रदेश में चली आती है, जो कि सहारनपुर जिले से आगे चलती है। ठीक है, अब है question number thirty seven, Uttar Pradesh में गंगा नदी किस जिले में प्रवेश करती है? अभी बताया मैंने आपको सहारनपुर जिले में।
निम्नलिखित में से किस ताल का आकार षटकोणीय है? षटकोणीय बताना है। तो ये है आपका डोडी ताल। डोडी ताल कहाँ है, किस ज़िले में है? उत्तरकाशी ज़िले में है ये डोडी ताल। याद रखना, उत्तरकाशी ज़िले में डोडी ताल है। घाघरा नदी को पर्वतीय क्षेत्र में किस नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स, घाघरा नदी को जाना जाता है कोणियाली के नाम से। सुसवा नदी की प्रमुख सहायक नदी कौन सी है? ये है शारदा नदी। सुसवा की प्रमुख सहायक नदी जो है शारदा नदी है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, निम्न में से कौन सा ताल उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में स्थित नहीं है? तो कुमाऊं मंडल में भीमताल नैनीताल के अंदर आता है, नौकुचिया ताल भी आपका नैनीताल के अंदर आता है, खुरपा ताल भी आपका नैनीताल के अंदर आता है। लेकिन जो डोडी ताल है वो मैंने अभी आपको बताया कि उत्तरकाशी में है, राइट आंसर होगा डोडी ताल। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, उत्तराखंड की सबसे गहरी झील बतानी है। सबसे गहरी झील है नौकुचिया ताल और सबसे बड़ी है भीमताल। टोंस नदी निम्न में से किस नदी की सहायक नदी है? तो फ्रेंड्स, टोंस नदी जो है यमुना की सहायक नदी है, देहरादून में बहती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, भू आकृतिक दृष्टि से उत्तराखंड की पश्चिमी सीमा पर कौन सी नदी प्रवाहित होती है? तो मैंने अभी आपको बोला कि जब भी आपको नदी, पर्वत, पहाड़, ये सीमाएँ वगैरह याद करने हैं तो आपको उत्तराखंड का मैप याद होना चाहिए कि ईस्ट में क्या है, वेस्ट में क्या है, नॉर्थ में क्या है, साउथ में क्या है। तो अभी आपसे पूछा है कि पश्चिम पे पूछा है, यानी कि वेस्ट इस इस साइड पूछा है कि कौन सी नदी बहती है। तो फ्रेंड्स, इधर क्या है, देहरादून है तो टोंस नदी बहेगी, बाकी तो काली नदी और आपकी ये गंडक नदी और भागीरथी नदी तो नहीं बहती है ना वहाँ पश्चिम में। टोंस नदी बहती है, यमुना नदी, टोंस नदी, तो ये बहती है। नेक्स्ट देख लेते हैं, पूछ रहा है कि देवरिया ताल स्थित है, तो देवरिया ताल कहाँ स्थित है? गढ़वाल में स्थित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, निम्नलिखित किस ताल में महात्मा गांधी की अस्थियाँ बिखेरी गई थी जिसके कारण अब इसका नाम गांधी ताल है? तो ये है चौराबाड़ी ताल, ठीक है। चौराबाड़ी ताल कहाँ है आपको पता है? केदारनाथ के समीप है। अब केदारनाथ कहाँ है? रुद्रप्रयाग में है। तो फ्रेंड्स, जो रुद्रप्रयाग का चौराबाड़ी ताल है केदारनाथ के निकट में है और इसी में गांधी जी की अस्थियाँ बिखेरी गई थी और इसका नाम गांधी ताल भी है, चौराबाड़ी ताल। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, निम्नलिखित में से किस ताल की गहराई सबसे अधिक है? इनमें से बताना है कौन सा ताल सबसे अधिक गहरा है, तो ये होगा सहस्त्र ताल। अब सहस्त्र ताल है किस जिले में? टिहरी गढ़वाल जिले में, याद रखना आप। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, उत्तराखंड में ऐसा विश्वास किया जाता है कि कोई व्यक्ति अगर एक साथ सभी कोने को देख ले तो उसकी मृत्यु हो जाती है। ऐसा किस ताल के बारे में कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपका नौ कुशिया ताल में, क्योंकि इसके हैं नौ कोने और नौ कोने को एक साथ कोई देख नहीं पाता और जो देख लेता है उसकी मृत्यु हो जाती है, ऐसा विश्वास है उत्तराखंड में, ठीक है। अब नौकुचिया ताल है कहाँ? नैनीताल में। अब ये क्या है? सबसे गहरी झील है, आपको याद रखना है, और सबसे बड़ी है भीमताल। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, निम्न में से किस झील में सदैव बर्फ जमी रहती है? तो बर्फ किस झील में जम, जमी रहती है? यमताल में। अब यमताल किधर है? टिहरी में है।
टिहरी में यमताल है, जिसमें कि सदैव बर्फ़ जमी रहती है, याद रखना है। अब हमसे पूछा है, रूपकुंड झील किस ज़िले में है? तो रूपकुंड झील कहाँ है? चमोली ज़िले में है। अब चमोली क्वेश्चन आपके ऑप्शन बी में है, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन है, कौन सी नहर पूर्वी गंगा मुख्य नहर से निकाली गई है? तो नहर भी आपको याद रखनी है कि भूगोल पढ़ रहे हो तो उत्तराखंड की जो नहरें हैं प्रमुख, वो याद रखनी है, कहाँ है, कैसा है। तो इसका राइट आंसर होगा रानीपुर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू है, ऊपरी गंगा नहर का उद्गम स्थल है तो ये है हरिद्वार से। अब देखिए हमें मैचिंग करनी है फिफ्टी थ्री में, झीलों को उनकी जगहों से मिलाना है। तो सात ताल सभी को पता होगा नैनीताल में है। द्रोण सागर ताल कहाँ है? काशीपुर में। और काशीपुर कहाँ है? ऊधम सिंह नगर में। अब देखिए देवरिया ताल जो है आपका रुद्रप्रयाग में है और बासुकी ताल केदारधाम में है। तो इस हिसाब से अगर हम कोट में देखें तो आपका जो ऑप्शन नंबर बी होगा वो बिल्कुल राइट होगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, अलकनंदा नदी का उद्गम स्थल है। तो उद्गम बताना है अलकनंदा नदी का, वो है सतोपंथ। सतोपंथ ग्लेशियर से ये निकलती है, जो कि कहाँ है? चमोली ज़िले में है। तो एक तरह से चमोली से इसका उद्गम है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव है, निम्नलिखित में कौन एक अलकनंदा नदी अलकनंदा नदी की सहायक नदी नहीं है? नहीं है पूछ रहा है तो धौली गंगा, मंदाकिनी, पिंडर तीनों ही सहायक नदियाँ हैं, जबकि शारदा नहीं है। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स में भी हमें मैचिंग करनी है, नदी को उनके उद्गम स्थल से मैच कराना है। अब देखिए जो घाघरा नदी है ना, उसका आपका जो उद्गम स्थल है वो है माकचा चुंग। गंगा का सभी को पता ही होगा, गोमुख। शारदा आपकी मिलम से निकलती है और टोंस आपकी तमाशा कुंड से। और तमाशा, देखो तमाशा को ऐसे याद रखना क्योंकि टोंस का एक नाम तमसा भी तो है, ठीक है। अब अब कूट में आप देखोगे तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। फिफ्टी सेवन में पूछा है ऐतिहासिक साक्ष्यों में अलकनंदा का दूसरा नाम क्या है? तो ऐतिहासिक साक्ष्यों में जो है हिरण्यवती, हिरण्यवती पूछा गया है अलकनंदा से। देखो अलकनंदा से कितने सारे क्वेश्चन बन गए हैं। अब है क्वेश्चन नंबर 58, कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो कि हमारे रामनगर में है, किन दो नदी तटों के मध्य स्थित है? तो ये है रामगंगा और कोशी नदी के तटों पर स्थित। कोशी नदी का उद्गम स्थल बताना है जो कि है बिनसर की पहाड़ियों से। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी में आपसे पूछा गया है मैचिंग। अब मैचिंग में क्या बताना है? दर्रों को उनके जिलों से, ठीक है, और वो किन किन स्थान को जोड़ते हैं, संपर्क क्षेत्र कहाँ है उनका, ये हमको बताना है। तो श्रृंगकंठ दर्रा जो मैंने आपको बताया ये है हमारा उत्तराखंड का सबसे उत्तरी दर्रा है, जो कि कहाँ से मिलता है? उत्तरकाशी और हिमाचल प्रदेश को जोड़ता है। थांगला उत्तरकाशी और तिब्बत को, माना चमोली तिब्बत, दारमा पिथौरागढ़ तिब्बत।
तो जो सभी मैचिंग है आपकी सीधे सीधे मैच हो ही रही है तो जो आपका ऑप्शन फ़र्स्ट है ए है, वो ही राइट आंसर होगा। अब है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन जिसमें पूछा है राज्य में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? ये रिपीट हो गया है तो आपको याद हो ही गया होगा, नरेंद्र नगर जो है, यहाँ सबसे अधिक वर्षा होती है। राज्य में किस ऋतु को बसक्याल भी कहा जाता है? अब आपको पता होना चाहिए कि उत्तराखंड में जो ऋतुएँ हैं, उनके स्थानीय नाम कुछ अलग है मतलब कि उत्तराखंड में जो पहाड़ी भाषा में बोला जाता है ऋतुओं को तो बक्साल बोला जाता है आपका वर्षा ऋतु को। और वर्षा ऋतु को एक और चीज़ बोली जाती है चौमास। अगर आपसे चौमास पूछेंगे तो वो भी वर्षा ऋतु ही होगी। चलिए अब देखते हैं next question. Question number sixty three हमारे पास है, वर्ष का कौन सा माह राज्य में सबसे ठंडा होता है? तो फ्रेंड्स जनवरी जो है सबसे ठंडा होता है और जून जून सबसे गर्म होता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, शीत ऋतु को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? अभी आपसे वर्षा ऋतु को क्या कहा जाता है? बक्सियाल कहा जाता है। तो शीत ऋतु को क्या कहा जाता है? यूंद कहा जाता है, ठीक है, यूंद या फिर शीत भी कहा जाता है, शीतकाल भी कहा जाता है, शीतकला भी कहा जाता है। तो ये ठंडियों को कहा जाता है यूंद। अब गर्मियों को क्या कहा जाता है? रूड़ी, रूड़ी कहा जाता है या फिर खरसाऊ भी कहा जाता है, याद रखना खरसाऊ, खरसाऊ भी गर्मियों को ही कहा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव में हमसे पूछा है वर्षा ऋतु में तीनों हिमालय क्षेत्रों में सर्वाधिक वर्षा कहाँ पड़ती है? तो आपको हमेशा याद रखना है कि जो बाह्य हिमालय होता है वो वहाँ सबसे अधिक वर्षा पड़ती है वर्षा ऋतु में। असत्य कथन हमको छांटना है, यानी कि फॉल्स। अब देखो ग्रीष्मकाल में सबसे कम तापमान तीनों हिमालय क्षेत्रों में शिवालिक व बृहत हिमालय क्षेत्र का रहता है, तो बिल्कुल सही बात है। वर्षा ऋतु में तीनों हिमालय क्षेत्रों में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? बाह्य हिमालय में होती है, अभी मैंने बताया, बिल्कुल सही बात है। शिवालिक हिमालय में स्थित नरेंद्र नगर में सबसे अधिक वर्षा होती है, ये भी हम पढ़ चुके हैं, सही है। वर्षा ऋतु में सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? बृहत हिमालय में के ऊपरी भागों में होती है। तो ये आपका रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि बृहत हिमालय में नहीं, बाह्य हिमालय में होती है। कहाँ होती है? बाह्य हिमालय में। अब देखिए सिक्सटी सेवन में हमसे पूछा है निरंतर हिमाच्छादित जलवायु कटिबंध कितनी ऊंचाई पर स्थित है? तो ये है 4800 से अधिक ऊंचाई पर। मैचिंग में हमको बताना है शिवालिक क्षेत्र और उनकी मृदाएँ बतानी है। तो यहाँ पे देखो सभी जैसे शिवालिक क्षेत्र कांप मृदाएँ, भागीरथी अलकनंदा कत्थई मृदाएँ, भागीरथी अलकनंदा भूरी कत्थई मृदाएँ और उच्च पर्वतीय क्षेत्र जो है वो पर्वतीय चारागाह या हिमनदी। तो सभी बिल्कुल सही मैच हो रखे हैं। तो यहाँ पे कोड जो फर्स्ट होगा वो एकदम राइट होगा। अब देखिए पूछा है कि चाय की खेती के लिए उपयुक्त मृदा कौन सी होती है? वो होती है हल्की चिकनी दोमट मृदा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी है, अधिकतर चारागाही मृदाएँ कहाँ पाई जाती है? तो अधिकतर चारागाही मृदा जो आपकी पाई जाएँगी वो होगी जल धाराओं के पास में।
क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है, निम्न में से कौन सी मृदा गन्ने की खेती हेतु उपयुक्त होती है? तो फ्रेंड्स आपको पता ही होगा उत्तराखंड के तराई मृदा जो होती है वो गन्ने के लिए सबसे उपयुक्त होती है, क्योंकि आपने खुद ही देखा होगा कि पर्वतीय क्षेत्रों पे क्या गन्नों की खेती की जाती है, नहीं की जाती है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है, निम्न में से कौन सी मृदा कंकड़ पत्थर से निर्मित कृषि के लिए अनुपयुक्त है? तो यह है भाबर मृदा। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने देश की संपूर्ण मृदा को कितने भागों में बांटा गया है? आठ भागों में बांटा है। राज्य में औसत ग्रीष्मकालीन तापमान कितना है? तो ये है आपका 12 से 16 degree centigrade. Question number seventy five में पूछा है, उत्तराखंड में ग्रीष्म ऋतु को क्या कहा जाता है? अभी मैंने आपको बताया रूड़ी या फिर खरसाऊ कहा जाता है। राज्य में दक्षिण की ओर बढ़ने पर क्या होता है? बताइए क्या होता है? तापमान में कमी आती है क्या? नहीं। तापमान में वृद्धि होती जाती है? बिल्कुल सही। दक्षिण की ओर, यानी कि अब मैप में देख लो आप, दक्षिण आएगा इस तरफ, यानी कि इस तरफ तराई का जो एरिया होगा वहाँ। तो यहाँ क्या होता है, गर्मी ज़्यादा होती है, क्योंकि इधर जो है पहाड़ है, पर्वत है, तो लेकिन ये जो तराई वाला हिस्सा है यहाँ अधिक प्लेन्स एरिया है, गर्मी ज़्यादा होती है। समस्थिति रहती है, नहीं रहती है। वर्षा की मात्रा बढ़ने लगती है, नहीं बढ़ने लगती है। तो ये आपका जो सेकंड वाला होगा ये आपका राइट होगा। नेक्स्ट देख लीजिए आप क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, सबसे कम वर्षा होती है। सबसे कम वर्षा कहाँ पर होती है? वृहद हिमालय के ऊपरी क्षेत्रों में, और सबसे अधिक होती है बाह्य हिमालय क्षेत्रों में। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट में हमसे पूछा है कि राज्य के पर्वतीय क्षेत्रों की अधिकांशतः मृदा का पीएच मान हमको बताना है, जो कि है 5.5 से 6.5 के बीच में। अब हमें बताना है कि कौन सा कथन सही इन्होंने बोला है। टर्सरी मृदा शिवालिक की पहाड़ियों तथा दून घाटियों में पाई जाती है, बिल्कुल सही है। इसमें वनस्पति एवं जैव पदार्थ की मात्रा कम होती है, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो एक और दो दोनों ही यहाँ पे राइट हो जाएँगे। क्वेश्चन नंबर एटी में पूछा है कि कौन सी मृदा नैनीताल के भीमताल क्षेत्र में पाई जाती है। तो ये जो मृदा पाई जाती है नैनीताल के भीमताल क्षेत्र में वो है क्वार्ट्ज मृदा। अब देखिए उच्च मैदानी मृदा कितने मीटर से अधिक ऊंचाई पर पाए जाने वाले घास के मैदानों से मिलती है? तो ये होते हैं 4000 मीटर की ऊंचाई पर। निम्नलिखित कथनों पर हमको विचार करना है, हमें बताना है कि कौन सा इसमें से, अभी देख लेते हैं हम क्या बताना है इसमें। इसमें हमको बताना है कि उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है। तो अब हम पढ़ लेते हैं कथनों को, क्या क्या कथन हमको दिए थे लास्ट 82 क्वेश्चन में। पहाड़ी ढालों या पहाड़ियों के किनारे लाल मृदा पाई जाती है, बिल्कुल सही बात है। खास के घास के मैदानों, बुग्यालों के निचले भागों के वनों में उपपर्वतीय मृदा मिलती है, ये भी बिल्कुल सही है। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। भाबर क्षेत्र की मृदा कंकड़ पत्थरों तथा मोटे बालों से युक्त होती है, हाँ बिल्कुल ठीक बात है। तो यहाँ पर एक दो तीन बिल्कुल तीनों ही सही हो गए हैं। अब हमको बताना है कि कौन सा कथन असत्य है, गलत कथन को हमको चुनना है यहाँ पर।
देखो, ग्रीष्मकालीन तीनों हिमालयों में सर्वाधिक तापमान कहाँ रहता है? शिवालिक क्षेत्र में रहता है, बिल्कुल ठीक है। शिवालिक हिमालय का वह स्थान नरेंद्र नगर टिहरी है, जहाँ सामान्यतः सर्वाधिक वर्षा होती है, बिल्कुल सही बात है। राज्य में सर्वाधिक शीतकालीन वर्षा पौड़ी, टिहरी, अल्मोड़ा और देहरादून में होती है। तो सही बोला है, ठंडियों के दिनों इधर ही सबसे अधिक वर्षा होती है, पौड़ी, टिहरी, अल्मोड़ा और देहरादून में। तो उपरोक्त में से कोई भी हमसे गलत बात नहीं बोली है, यानी कि असत्य कथन कोई भी नहीं है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एटी फोर है, राज्य में उत्पादित मंडुआ, कोंदो अनाज का निर्यात कहाँ किया जाता है? तो ये किया जाता है जापान में, ठीक है। हम देखिए राज्य के पर्वतीय क्षेत्रों की अधिकांश, अरे ये पीएच मान वाला क्वेश्चन फिर से रिपीट हो गया, तो ये है फाइव पॉइंट फाइव से सिक्स पॉइंट फाइव के मध्य में। क्वेश्चन नंबर एटी सिक्स में हमसे पूछा है कि कौन सी फसल राज्य के तराई क्षेत्र में अप्रैल माह में फूल आने की अवस्था में दिखती है? अरहर, बाजरा, सूर्यमुखी, सोयाबीन। तो राइट आंसर होगा सूर्यमुखी। क्वेश्चन नंबर 87 हमारे पास है, पर्वतीय क्षेत्रों में सीढ़ी नुमा जो खेती की जाती है ना, तो वो कितने प्रतिशत भूमि की ढाल पर बनाई जाती है? यानी कि वो जो सीढ़ीदार खेत होते हैं तो वो कितने परसेंट ढाल पर बनाए जाते हैं? वो होते हैं फिफ्टीन परसेंट, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देख लें, दुर्घटना बीमा बीमा योजना किस वर्ष से प्रारंभ हुई हमारे राज्य में? तो ये हुई थी 1985 से स्टार्ट। अब हमको बताना है कि हमारे उत्तराखंड में ऐसी कौन सी फसलें हैं जो महत्वपूर्ण समूह है बोया जाने वाला। तो देखिए जो धान, गन्ना, झंगोरा, अरहर, तो इसमें से आपका ना झंगोरा और अरहर कम ही बोया जाता है। अब देखो सेकंड में गेहूँ, धान, मडुआ, आलू, तो ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। अब नेक्स्ट भी देख लेते हैं, इसमें से आपका झंगोरा कम बोया जाता है और इसमें से आपका अरहर मसूर कम बोई जाती है, तो सेकंड वाला जो ऑप्शन होगा वो बिल्कुल ठीक होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी हमारे पास है, जैव कृषि को प्रोत्साहित करने के लिए किस राज्य ने अपने को जैव राज्य घोषित किया गया है? तो हमारा ही राज्य उत्तराखंड राज्य ही है जिन्होंने अपने को जैव राज्य घोषित किया गया है और यहाँ जैव कृषि की जाती है। देखिए कंटूर खेती कहाँ की जाती है? तो आपको पता ही होगा जो उत्तराखंड के पहाड़ी क्षेत्र होते हैं, पहाड़ी ढलानों वाले क्षेत्र होते हैं, वहाँ कंटूर खेती की जाती है। अब हमारे पास बचे हैं नेक्स्ट नाइन क्वेश्चन, तो आप आई थिंक काउंट कर ही रहे होंगे कि आपके हंड्रेड में से यहाँ पे कितने मार्क्स बन रहे हैं। तो चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्टी टू। निम्नलिखित में से किस स्थान का बासमती चावल देहरादूनी सबसे अधिक प्रिय है? तो ये स्थान है सूर्यधार, ठीक है, सूर्यधार स्थान नाम याद रखना। उत्तराखंड के किस जिले में धान का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो ये है हमारा उत्तराखंड की अस्थायी राजधानी देहरादून। क्वेश्चन नंबर 94 है, क्षेत्रीय मिट्टी अन्वेषण प्रयोगशाला किस जिले में स्थापित की गई है? तो ये की गई है आपकी उधम सिंह नगर में।
क्वेश्चन नंबर 95 में हमसे पूछ रहे हैं कि उत्तराखंड राज्य में फल संरक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये हमारा स्थित है आपका रामगढ़ में, ठीक है? रामगढ़ में ये स्थित है। उत्तराखंड के किस स्थान की लीची संपूर्ण भारत में प्रसिद्ध है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी एग्जाम पेपर में ये पूछा भी गया है कि आपके हमारे भारत देश में सबसे अधिक लीची का उत्पादन कहाँ होता है? तो वो होता है हमारे उत्तराखंड की अस्थायी राजधानी देहरादून में। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 97 उत्तराखंड में नहरों की लंबाई कितनी किलोमीटर है? तो अभी जो ये ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से ग्यारह हज़ार नौ सौ पंद्रह है। आप अभी जो अपडेटेड इसकी लंबाई है वो भी एक बार गूगल पर सर्च कर देना और कमेंट में मुझे भी बता देना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 98 हमारे पास है, उत्तराखंड का पर्वतीय क्षेत्र होने के कारण पूर्ण कृषि भूमि पर सिंचाई उपलब्ध न होने की वजह से कौन सी छोटी छोटी वाहिकाएं बनाई, बनी होती है? सीढ़ी या मूल या फिर दोनों? तो राइट आंसर होगा दोनों, ए और बी। क्वेश्चन नंबर 99 है, राज्य की मत्स्य पालन विकास अभिकरण ने पहली परियोजना कहाँ पर प्रारंभ की है? तो ये की थी आपकी नौकुचिया ताल में, ठीक है। तो मत्स्य पालन अभी करंट अफेयर में भी आपके क्वेश्चन बन सकते हैं, क्योंकि मत्स्य पालन जो है उत्तराखंड में इसको अधिकाधिक बढ़ाया जा रहा है, इसका विकास किया जा रहा है। तो आप एक बार इसको भी देख लेना, करंट अफेयर में क्वेश्चन बन सकता है। क्वेश्चन नंबर आपका हंड्रेड है, लास्ट क्वेश्चन है आपका, तो देखते हैं आपके हंड्रेड में से कितने मार्क्स आते हैं, कमेंट में आप जरूर बताना। सातवीं सदी में राजा इंद्रचंद्र कहाँ से रेशम के कीड़े पहली बार उत्तराखंड में लाए थे? तो आई थिंक आपने ये पढ़ा ही होगा, इसका आंसर है चीन से। चीन से रेशम के कीड़े लाए थे। और ये चंद वंश जब आप पढ़ते हो तो वहाँ पर इंद्रचंद के बारे में एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट बन जाता है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो फ्रेंड्स लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और ऑल द बेस्ट आपके सभी आने वाले एग्जाम्स के लिए। इसी तरह आप प्रैक्टिस सेट सॉल्व करते रहिए और अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिए।